Paytm की ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को परमानेंटली Delete Kaise Kare. तो दोस्तों आपने यूट्यूब पर ऐसी बहुत सारी वीडियोस देख दी होंगी जिसमें आपको कहा गया होगा कि Paytm की ट्रांजैक्शन हिस्ट्री Delete ऐसे करते हैं वैसे करते हैं, लेकिन अभी तक अगर आपने अपने Paytm की ट्रांजैक्शन हिस्ट्री Delete नहीं की होगी तो यकीन मानिए अगर आज की वीडियो आपने कंप्लीट वॉच कर दी तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको यूट्यूब पर Paytm transaction history delete के ऊपर कोई दूसरी वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ने वाली, क्योंकि आज की इस वीडियो में आपको लाइव प्रूफ के साथ अपने Paytm transaction history को Delete करके दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बात क्लियर कर दूं, यहां पर आपको Paytm में जो डायरेक्ट से ट्रांजैक्शन हिस्ट्री Delete करने का ऑप्शन नहीं मिलता। यहां पर आपको एक ट्रिक लगानी पड़ती है, आपको एक सेटिंग करनी पड़ती है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं यहां पर मैंने इसको पांच सौ रुपए सेंड किया, तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा तो यहां पर मुझे जो Paytm में डायरेक्ट ट्रांजैक्शन हिस्ट्री Delete करने का कोई भी ऑप्शन नहीं मिलता। आपको शेयर का ऑप्शन मिलता है, हेल्प का ऑप्शन मिलता है। अगर आपको भी अपने Paytm की ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को डायरेक्ट से Delete करना है तो यहां पर आप फोन पे का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जैसे ही आप फोन पे पर कोई भी ट्रांजेक्शन करेंगे तो आप उसको मतलब पर्सनली उस एक ट्रांजेक्शन को आप Delete कर सकते हैं। तो यहां पर मैं आपको बताऊंगा Paytm में अगर आपने ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को Delete करना होगा तो यहां पर आपको एक टेक्निक की ट्रिक की जरूरत पड़ने वाली है। कौन सी ट्रिक है अभी मैं आपको बताऊंगा। तो Paytm में ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को Delete करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आना होगा। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आएंगे तो Paytm की ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को Delete करने के लिए सबसे पहले आपको अपने Paytm को ओपन कर देना होगा। तो जैसे ही आप अपने Paytm को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड पर टॉप कॉर्नर पर आपको भी अपने Paytm की डीपी दिख रही होगी, तो आपको अपने Paytm की डीपी पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप भी अपने Paytm की डीपी पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है। तो जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा हेल्प एंड सपोर्ट का, तो आपको हेल्प एंड सपोर्ट के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप हेल्प एंड सपोर्ट के आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे, तो आपको स्क्रॉल करना है। तो आपको नीचे लास्ट वाला ऑप्शन दिख रहा होगा वैलेट का, फास्टैग का, सेविंग अकाउंट का, व्यू मोर का, तो आपको व्यू मोर के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप व्यू मोर के आइकन पर क्लिक करेंगे थोड़ा आपको वेट करना है, तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे दिख रहा होगा व्यू ऑल सर्विस, तो आपको व्यू ऑल सर्विस के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, सेविंग अकाउंट का, वैलेट का, फास्टैग का, रिपोर्ट फ्रॉड का, बैंक केवाईसी का, प्रोफाइल सेटिंग, करंट का, वैलेट का। तो आपको प्रोफाइल सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप प्रोफाइल सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक करेंगे तो ध्यान से देखना, आप जो जो मैं आपको सेटिंग दूंगा तो आपको भी ठीक यही सेटिंग करनी है। तो मैं गारंटी के साथ कहता हूं आपकी Paytm transaction history को परमानेंटली Delete करके दिखाने वाला हूं। तो यहां पर आपको नीचे बॉटम दिख रहा होगा चैट विद अस, तो आपको चैट विद अस के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप चैट विद अस के आइकन पर क्लिक करेंगे थोड़ा आपको यहां पर वेट कर लेना, तो आपके सामने बफरिंग लेगा, तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस निकल के आने वाला है। Hi Mohammad, I am personal Paytm payment account assistant. तो आपको ऐसा मैसेज आएगा, तो आपके सामने बहुत सारे Paytm के द्वारा मैसेज आने लग जाएंगे। तो यहां पर आपको पहला भी नहीं दूसरा ऑप्शन दिख रहा होगा I want to close delete my account. तो दोस्तों आपको दूसरे वाले ऑप्शन को क्लिक करना है। तो यहां पर मैं आपको क्यों बता रहा हूं कि I was close my to delete my account क्यों करना। तो दोस्तों यहां पर मैं आपको बताऊंगा अगर आपको भी अपने Paytm की ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को परमानेंटली Delete करना तो यहां पर आपको अपने अकाउंट को एक बार Delete करना होगा, क्लोज करना होगा। उसके बाद आपको एक सेकंड के अंदर अंदर वापस से कैसे अकाउंट बनाना है अभी मैं आपको बताऊंगा। आपको दूसरे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है।
तो जैसे ही आप दूसरे वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे I want to close delete my account, थोड़ा आपको यहाँ पर वेट करना है तो आपके सामने ऐसा वहां से इनका इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा क्लोज अकाउंट, तो आपको क्लोज अकाउंट के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लोज अकाउंट के आइकन पर क्लिक करेंगे थोड़ा आपको यहाँ पर वेट करना है, तो इनकी तरफ से आपको ऐसा एसएमएस आने लग जाएगा। देखिए आपके सामने ऐसा आएगा, यहाँ पर आपको पूरा log out for your all device, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको नीचे फिर करना है प्रोसेस टू क्लोज अकाउंट। जैसे ही आप प्रोसेस टू क्लोज my account के आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपका जो Paytm का अकाउंट जो क्लोज हो जाएगा। तो दोस्तों मैं आपको बताऊंगा जैसे ही आप अपने Paytm के अकाउंट को क्लोज करेंगे, Delete करेंगे तो आपकी Paytm Transaction History भी ऑटोमेटिकली Delete होने वाली है। तो वापस से आपको Paytm अकाउंट कैसे बनाना है, बहुत ही सिंपल है। आपको इस Paytm एप्लीकेशन को फिर जैसे ही आप यहाँ पर क्लोज अकाउंट कर देंगे तो क्लोज अकाउंट करने के बाद आपको यहाँ पर आना है होम स्क्रीन पर, आपको इस Paytm एप्लीकेशन को Delete करना है। तो जैसे ही Delete करेंगे तो आपको वापस से अपने प्ले स्टोर से इस Paytm को इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको सिंपल अपना मोबाइल नंबर को एंटर करना है। तो जैसे ही मोबाइल नंबर एंटर करेंगे तो वापस से आपको अपना नेम रखना है, तो आपका Paytm अकाउंट जो दो सेकंड के अंदर अंदर बन जाएगा। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप जो अपने Paytm की ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को परमानेंटली Delete कर सकते हैं। बाकी कोई भी सोल्यूशन इसका नहीं है, जो मैंने आपको बताया यही एक सोल्यूशन है और इसका यही एक आखिरी सोल्यूशन है। इसके अलावा इसका और कोई भी सोल्यूशन नहीं है Paytm की ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को Delete करने का। ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन। वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.